नमस्कार, आप देख रहे हैं जियो news. तो दोस्तों, वक्त हो गया है दिन भर की बड़ी खबरों को जानने का। तो उससे पहले अगर आपने अभी तक जियो news को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाकर जियो news को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दीजिए। हरियाणा से आवाज निकली, मारी छोरी छोरों से कम है के दुनिया बोली हिंदुस्तान की बेटियां धाकड़ हैं। जी हां, प्रधानमंत्री narendra modi ने मंगलवार को हरियाणा के चरखी दादरी में चुनावी सभा की। यहां उन्होंने कुश्ती से राजनीति में आई बबीता फोगाट के समर्थन में वोट मांगा। उन्होंने कहा कि हरियाणा में मारी छोरो छोरों से कम है के का नारा अभियान बन गया है। ऐसी आवाज जब आंदोलन बनती है तब दुनिया कहने को मजबूर होती है कि बेटियां धाकड़ हैं। महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव के लिए भाजपा ने जारी किया संकल्प पत्र। महात्मा ज्योतिबा, सावित्री फुले और वीर सावरकर के लिए भारत रत्न की मांग करेंगे। जी हां, भाजपा ने मंगलवार को मुंबई के रंग सरदा हॉल में विधानसभा चुनाव को लेकर अपना घोषणा पत्र जारी किया। पार्टी ने इसे संकल्प पत्र का नाम दिया है। इसमें भाजपा ने वादा किया कि दोबारा सत्ता में आने पर वह स्वतंत्रता सेनानी वीर सावरकर, समाज सुधारक ज्योतिबा फूले और सावित्रीबाई फूले को भारत रत्न देने की मांग करेगी। पार्टी ने नदियों को जोड़कर प्रदेश को सूखा मुक्त करने और अगले पांच साल में महाराष्ट्र में एक करोड़ नौकरियां देने का वादा भी किया है। pakistan का नाम अंतिम चेतावनी के लिए डार्क ग्रे लिस्ट में डाला जा सकता है। जी हां, टेरर फंडिंग और मनी लॉन्ड्रिंग पर लगाम लगाने वाली अंतर्राष्ट्रीय संस्था financial action task force Pakistan पर और कड़े प्रतिबंध लगा सकती है। रिपोर्ट्स के मुताबिक आतंकवाद पर ठोस कार्रवाई न करने की वजह से pakistan को ग्रे लिस्ट से डार्क ग्रे लिस्ट में डाला जा सकता है। एफएटीएफ इस पर अठारह october को फैसला लेगा। पुरस्कार पाने वाले क्रेमर ने कहा, मुझे स्काइप पर अवार्ड की सूचना मजाक लगी थी। जी हां, अर्थशास्त्र का नोबेल पाने वाले हार्वर्ड यूनिवर्सिटी के माइकल क्रेमर का कहना है कि उन्हें इसकी सूचना चैटिंग ऐप स्काइप पर मिली। पहले तो लगा कि किसी ने यह मजाक किया है, हालांकि बाद में सूचना देने वाले व्यक्ति ने ज्यादा विस्तार से जानकारी दी तो उन्हें विश्वास हो गया। इस बार अर्थव्यवस्था का नोबेल प्राइज भारतीय मूल के अभिजीत बनर्जी, उनकी पत्नी एस्थर डुफ्लो के साथ माइकल क्रेमर को संयुक्त रूप से देने की घोषणा की गई है। congress ने समाज को बांटा, हमारी सरकार सुपरसोनिक गति से विकास कर रही है। जी हां, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने सोमवार को कहा कि congress ने समाज में जाति, संप्रदाय और धर्म के आधार पर फूट डालकर राजनीति करने की नीति अपनाई है। भाजपा सरकार ने समुदायों और जातियों के बीच मतभेदों को खत्म करने की कोशिश की। वे ठाणे जिले के मीरा भयंदर से भाजपा प्रत्याशी नरेंद्र मेहता के लिए चुनावी रैली को संबोधित कर रहे थे। उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री narendra modi की सरकार में सुपरसोनिक विमान की गति से प्रगति हो रही है। हमने गांगुली को बीसीसीआई का अध्यक्ष नहीं बनाया, हमारे बीच कोई डील नहीं हुई है। जी हां, सौरव गांगुली का बीसीसीआई का निर्विरोध अध्यक्ष बनना तय है। अटकलें तेज है कि भाजपा और गांगुली के बीच दो हज़ार इक्कीस में होने वाले बंगाल चुनाव को लेकर डील हुई है। हालांकि भाजपा अध्यक्ष amit shah ने एक चैनल को दिए गए इंटरव्यू में ये कहा कि हमने गांगुली को बीसीसीआई अध्यक्ष नहीं बनाया है और हमारे बीच कोई डील नहीं हुई है। पिछले साल शाह ने गांगुली से मुलाकात की थी। सौरव गांगुली के भाजपा में शामिल होने की अटकलें भी चल रही है।
भाजपा के दल बदलू नेता नारायण प्रसाद त्रिपाठी की हुई घर वापसी, बोले मैं कभी पार्टी छोड़कर नहीं गया। जी हां, मध्य प्रदेश में चुनावी नतीजों के बाद से ही भाजपा और congress के बीच संग्राम देखने को मिल रहा है। बीते सत्र में अपनी ही पार्टी भाजपा के खिलाफ क्रॉस वोटिंग करने वाले भाजपा विधायक नारायण प्रसाद त्रिपाठी की एक बार फिर भगवा खेमे में वापसी हुई है। जुलाई महीने में नारायण प्रसाद को न सिर्फ एक बिल को लेकर congress का समर्थन किया था, बल्कि सीएम कमलनाथ की मौजूदगी में पूर्व सीएम शिवराज पर गंभीर आरोप भी लगाए थे। क्रॉस वोटिंग में नारायण प्रसाद के साथ दूसरे भाजपा विधायक शरद कौल भी शामिल थे। इन दोनों विधायकों ने विधानसभा में कहा था कि वह कमलनाथ सरकार के को समर्थन दे रहे हैं। महाराष्ट्र चुनाव में ओवैसी ने आरएसएस को निशाने पर लिया, कहा भारत को हिंदू राष्ट्र नहीं बनने देंगे। जी हां, महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव में एक रैली के दौरान एआईएमआईएम प्रमुख असदुद्दीन ओवैसी ने सत्ताधारी पार्टी बीजेपी और आरएसएस को निशाने पर लिया। आरएसएस को निशाने पर लेते हुए ओवैसी ने कहा कि भारत हिंदू राष्ट्र नहीं है और वे इसे बनने भी नहीं देंगे। आपको बता दें कि पिछले हफ्ते आरएसएस प्रमुख मोहन भागवत ने कहा था कि संघ भारत के एक हिंदू राष्ट्र होने को लेकर स्पष्ट है।